Hello everyone, welcome to the channel. I hope आप में से जो भी MEG 01 के लिए अपीयर होने जा रहा है, बहुत ही अच्छी प्रिपरेशन चल रही है, एग्जाम्स शुरू होने वाले हैं और अब दो दिन के लिए आप प्रिपरेशन के अलावा किसी और रिक्रिएशनल एक्टिविटी पर कंसंट्रेट ना करें। जो नेसेसरी चीज़ें हैं वो तो आपको करनी ही पड़ेंगी लाइफ में, लेकिन अब सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करिए। आ, मैंने आपको प्लेलिस्ट प्रोवाइड की है, 50 वीडियोस हैं उसमें, उन वीडियोस को देखिए। उसके अलावा जिसने PDF पैकेज ऑप्ट किया है PDF से भी पढ़िए और अपनी पढ़ाई को बहुत ही अच्छा रखिए, जिससे कि आपका स्कोर बहुत अच्छा आ सके, फ्यूचर में आप नेट के लिए, पीएचडी के लिए प्रिपेयर हो सके। लेकिन आज बात करने वाले हैं हम MEG 05 की। MEG 05 में 2024 का Question paper वैसे तो मैं आपको प्रोवाइड कर चुकी हूँ, लेकिन आज डिटेल में बात करेंगे कि किस तरीके से आपको आंसर्स लिखने चाहिए। मैं जानती हूँ आज आपके दिमाग में MEG 01 के अलावा कुछ भी नहीं होगा। MEG 01 की भी मैंने आपको इस तरीके की भी एक PDF प्रोवाइड की है जिसमें मैंने 2024 जून का paper भी सॉल्व करके दिया है। इसके अलावा ऐसे क्वेश्चंस हैं, 34 ऐसे क्वेश्चंस, क्रिटिकल एनालिसिस है सभी पोइट्रीज का और आरटीसी के 30 इंपॉर्टेंट रिपीटेड एक्सट्रैक्ट्स हैं। आरटीसी के एक्सट्रैक्ट्स 82 पेजेस की इस PDF में भी हैं और यहाँ पर 30 एक्सट्रैक्ट्स जो मैंने दिए हैं वो बिल्कुल एग्जाम फॉर्म में किस तरीके से आपको रेफरेंस, कंटेक्स्ट, एक्सप्लेनेशन ये लिखना है। काफ़ी वीडियोस भी अवेलेबल हैं मेरे, तो वीडियोस को भी देखिए। 50 वीडियोस तो सिर्फ पोइट्रीज की डिटेल के हैं, इसके अलावा आरटीसी वीडियोस भी हैं। आप आरटीसी और मेरा नाम पूनम दुआ अगर सर्च बॉक्स में टाइप करेंगे तो आपको मिल जाएगा। जस्ट टाइप आरटीसी MEG 01 Poonam Dua, तो आरटीसी से रिलेटेड जो भी वीडियोस हैं वो आपको आराम से मिल जाएंगे। इसके अलावा अगर आप PDF अभी भी चाहते हैं, you can connect at this link, provided कि you have already prepared something, क्योंकि at present only PDF will not work for you honestly. PDF work करती है अगर आप, अ, थोड़ी सी स्टडी करके बैठे हैं और फिर PDF से पढ़ रहे हैं, लेकिन PDF लास्ट के दो दिन में मिरेकल नहीं कर सकती, कहीं आपको और ज़्यादा परेशान और कंफ्यूज ना कर दे सिलेबस देखकर। तो आप थोड़ा बहुत सिलेबस को जानते हैं तो PDF ऑप्ट करिए। जो हमारा PDF का टेलीग्राम चैनल है वहीं पर हम आरटीसी की प्रैक्टिस भी करते रहते हैं डेली, और यहाँ से आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस मिलेगा, डिटेल भी मिलेगी इस आंसर की कि जो भी राइट आंसर है यहाँ पर, जैसे सोनेट 67 राइट आंसर है तो इसका कंटेक्स्ट क्या है, that also you will get in detail.
MEG 04 हमने किया था, उसमें सिर्फ 7 क्वेश्चंस आते हैं, 7 में से आपको 5 करने हैं, थोड़ा सा टफ हो जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको 8 क्वेश्चंस मिलते हैं और 8 में से आपको जब 5 करने होते हैं तो आपके पास काफ़ी चॉइस रहती है कि किसी 3 क्वेश्चंस को स्किप कर सकते हैं। प्लस Question नंबर 1 में अलग से चॉइस होती है, ऑल्दो 1 जनरली कंपलसरी होता है। तो यहाँ पर आप आराम से लिख पाएंगे और कुछ नहीं तो Marxism लिख पाएंगे, Room of one's own, मेरे वीडियोस में भी ये, ये सब कुछ अवेलेबल है। तो video से भी प्रिपरेशन करिए और PDF से भी प्रिपरेशन करिए, हो जाएगी आपकी अच्छी प्रिपरेशन। और आप देखें क्वेश्चंस किस तरीके के हैं, क्वेश्चंस वही हैं लेकिन देखकर ऐसा लगता है अरे ये तो सिलेबस में पढ़ा ही नहीं हमने। क्वेश्चंस लगभग वही हैं, जैसे कि आपको, अ, to be instructive drama can not be spectacular. तो ड्रामा के बारे में प्लेटो Aristotle के क्या-क्या व्यू पॉइंट्स रहे थे वही लिखना है। स्टेटमेंट थोड़ी सी चेंज हो गई है तो स्टेटमेंट पर तो ध्यान आपको थोड़ा बहुत देना ही है। अगर आपको समझ नहीं आ रही है तो whatever you know about the writer at least लिख कर ज़रूर आए, do not leave the place blank. आपको इस तरीके की आंसर शीट मिलती है लगभग हॉरिजॉन्टल 1 और 25 पेजेस से ज़्यादा नहीं मिलेंगे, तो बस लिखते मत चले जाइए एक आंसर को, आंसर को डिवाइड करिए और ध्यान रखिए लिखते हुए कि 5 पेजेस से ज़्यादा एक आंसर नहीं लिखना है अंडर एनी सर्कमस्टांस। 2.5 पेजेस का लिखना है शॉर्ट नोट। अगर आपको शॉर्ट नोट 2 करने हैं फर्स्ट कंपलसरी Question में तो 2.5 पेजेस लिखिए। कई बार आपको 4 भी करने हो सकते हैं, थोड़ा सा पैटर्न अगर चेंज हो जाए तो इसी को और शॉर्ट कर दीजिए, हाफ हाफ, तो 1.25 पेज लेंगे आप उस केस में एक शॉर्ट नोट को करने के लिए। लगभग एक पूरा पेज और यहाँ तक कि कुछ लाइंस ले लीजिए, फिर यहाँ से अपना अगला आंसर शुरू करिए। आंसर की हेडिंग हमेशा थोड़े सेंटर में डाल दीजिए और उसको ब्लैक कलर से लिखने की कोशिश करिए या एटलीस्ट अंडरलाइन कर दीजिए एग्जाम के बाद। अगर आप, अ, कई बच्चे ऐसे होते हैं जो कहते हैं हम फ्री फ्लो में एक ही पेन से लिखना पसंद करते हैं, तो आप लिखिए एक ही पेन से, लेकिन बाद में 10 मिनट निकाल कर इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स को ब्लैक पेन से अंडरलाइन कर दीजिए। That will really help examiner to score you good, आपको अच्छा स्कोर मिल जाएगा। अब हम फर्स्ट Question से शुरुआत करते हैं। जून का paper कर रहे हैं, MEG 05 का, जून 2024 का। ऐसे ही मैं आपको दिसंबर का paper भी कवर करवा दूंगी जैसे ही मेरे हाथ में Question paper आएगा। लिटरेचर हिस्ट्री के बारे में लिखना है, Aristotle के बारे में, Marxism के बारे में, Room of one's own, very beautiful essay by Virginia Woolf, Shruti in Indian aesthetics. इसमें से कोई दो तो आप लिख ही पाएंगे अगर आप मेरे नोट्स को रेफर करते हैं और मेरे सभी वीडियोस को रेफर करते हैं।
लिटरेचर हिस्ट्री के बारे में आपको लिखना है तो बेसिक कुछ पॉइंट्स लिख दीजिए क्लासिकल के टाइम से, होमर और इलियड, उसके बाद मेडिवल पीरियड जिसमें हमें बेवुल्फ और डिवाइन कॉमेडी मिलती है और इवन कैंटरबरी टेल्स मिलता है हमें इस पीरियड में फिफ्थ से फिफ्टीन सेंचुरी के बीच में। Then comes Renaissance period. Renaissance में हमें एलिजाबेथन राइटर्स और उसके बाद के मिल्टोनिक राइटर्स ये सब कुछ मिलते हैं। सेवनटीन एटीन सेंचुरी के कुछ राइटर्स के बारे में आप बात कर सकते हैं। अगर आपको और राइटर्स याद हैं तो और भी लिख सकते हैं। सेवनटीन एटीन सेंचुरी में ही there were Alexander Pope and Dryden. Even शुरुआत हुई थी पोएट लॉरिएट की पोजीशन की, रोमांटिसिज्म, मॉडर्निज्म, पोस्ट मॉडर्निज्म, इन सभी पीरियड्स के बारे में आप बात कर सकते हैं। और एम ई जी वन अगर आपने पढ़ा है या पढ़ रहे हैं कहीं पर तो आपको पीरियड्स के बारे में काफ़ी हेल्प मिलेगी। आपका बहुत ही ब्यूटीफुल सब्जेक्ट है एम ई जी वन, जिसमें ब्लॉक्स को अरेंज ही पीरियड वाइज किया गया है, तो आपको कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए अगर आप एम ई जी वन पढ़ चुके हैं। नहीं भी पढ़ा है तो मैंने अपने PDF में बहुत ही डिटेल में इन सभी पीरियड्स को मेंशन किया है इस आंसर के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप में से जो भी मुझे फॉलो करता हुआ आ रहा है कुछ सालों से, they know कि मैंने लगभग सभी टॉपिक्स के वीडियोस बनाए हैं, तो हिस्ट्री ऑफ लिटरेचर भी आपको मिल जाएगा मेरे वीडियोस में। लिटरेचर बहुत ही कनेक्टेड सब्जेक्ट है, आप आइसोलेशन में क्रिटिसिज्म या लिंग्विस्टिक कुछ भी करना चाहें तो इट इज़ क्वाइट इम्पॉसिबल। तो बहुत सारी चीज़ें आनी चाहिए Literary Criticism को भी आंसर करने के लिए, लिंग्विस्टिक्स को भी आंसर करने के लिए, और, और भी बहुत से टॉपिक्स हैं कि आपको थियरी लिखनी है तो you should know the background of literature. तो मैं आप सभी को सजेस्ट करूंगी, अभी तो नहीं, मे बी एग्जाम्स की प्रिपरेशन में आप लोग टेंस हैं, एक बार मेरे सभी हिस्ट्री ऑफ लिटरेचर वीडियोस को ज़रूर देखें। सेकेंड टॉपिक जो आपको दिया है दैट इज Aristotle. तो आपको Aristotle जी के बारे में लिखना है। Aristotle was a very popular Greek philosopher. Life and birth का स्पैन लिख दीजिए। प्लेटो के स्टूडेंट थे और उन्होंने अलेक्जेंडर द ग्रेट को ट्यूशंस प्रोवाइड की थी, पढ़ाते थे। लॉजिक, एथिक, पॉलिटिक्स, रीजनिंग, इन सब में कंट्रीब्यूशन रहा है। वर्चुअल एथिक्स, पॉलिटिक्स नाम की बुक लिखी है जिसमें उन्होंने बैलेंस्ड गवर्नमेंट की बात की है। पोइटिक्स लिखा है जिसमें उसमें उन्होंने ट्रेजिडी, ट्रेजिडी के रूल्स और एम्फेसाइज किया है कथारसिस यानी कि पिटी एंड फियर की तरफ। पिटी एंड फियर क्या होता है ये तो आप लोगों ने अभी तक डिटेल में पढ़ ही लिया होगा M E G zero five cover करते हुए। उनके आइडियाज़ आज की फिलॉसफी, साइंस और आर्ट्स को अभी तक इंस्पायर करते हैं। Aristotle कैथार्सिस थियरी के लिए तो पॉपुलर हैं ही, इसके साथ ही हमर्शिया, एनाग्नोरिसिस, पेरिपेटाया ये भी आपको पता होना चाहिए बीइंग अ लिटरेरी स्टूडेंट। तो मैंने बहुत ही डिटेल में एग्जाम्पल्स के साथ इनके बारे में बताया है, ये video आप ज़रूर देखें।
तो मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि आपको लगभग सभी टॉपिक्स के वीडियोस भी प्रोवाइड कर दूँ। PDF पैकेज ऑप्ट किया है आपने तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। ये सभी टॉपिक्स मैं आपको PDF पैकेज में जिसने ऑप्ट किया है टेलीग्राम चैनल पर ऑलरेडी प्रोवाइड कर दूँगी। Marxism को समझिए, कार्ल मार्क्स और उनके दोस्त फ्रेडरिक एंगल्स की दी हुई थियरी थी जो कि क्लास स्ट्रगल बताती है हमें बर्जुआ और प्रोलेटेरिएट के बीच का, वर्किंग क्लास और कैपिटल क्लास के बीच का। और वो कहते हैं कि पूरी सोसाइटी इनकी स्ट्रगल पर ही बेस्ड है और इन फ्यूचर कैपिटलिज्म का कोलैप्स हो जाएगा and there will be a society जिसको हम सोशलिस्ट सोसाइटी कहेंगे, जहाँ पर कोई क्लास नहीं होगी, it will be classlessness और कलेक्टिव ओनरशिप होगी सभी मीन्स ऑफ प्रोडक्शंस की। किस तरीके से कोई गुड्स प्रोड्यूस किया जाता है, everyone will have a control over that. तो Marxism से रिलेटेड आप बुक्स को भी याद रखिए और इन दी एंड इन बुक्स को मेंशन कर दीजिए। Communist Manifesto and Das Kapital बहुत ही पॉपुलर बुक्स हैं written by Karl Marx. Marxist theory को भी मैंने आपको बहुत डिटेल में बताया है video में, लिंक मैं प्रोवाइड कर रही हूँ आपको डिस्क्रिप्शन में, और इस लिंक के साथ साथ एक एनालिसिस है ग्रेट गैट्सबी का। आप भी कोई ना कोई नॉवेल जिसमें आपको लगता है कि क्लास स्ट्रगल था उसको ध्यान में रखें, हो सकता है आपको डिटेल्ड थियरी Question आ जाए लिखने के लिए। Room of one's own काफ़ी पॉपुलर टेक्स्ट है फेमिनिज्म का। कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में कुछ एसेस डिलीवर किए थे वर्जीनिया वुल्फ जी ने, and that was converted into a written essay form, जहां पर वो फीमेल्स की फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस की बात करती हैं और अगर कोई फीमेल क्रिएटिव होना चाहती है तो उसको एक प्राइवेट स्पेस भी मिलना चाहिए लीगली। तो हिस्टोरिकल डिनायल ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ किस तरीके से रहा, अगर हम एलिजाबेथन एरा में फीमेल राइटर्स ढूंढने की कोशिश करते हैं तो हमें नहीं मिल पाते हैं। नाम जो सामने आते हैं वो होते हैं शेक्सपियर एंड मार्लो। शेक्सपियर की एक इमेजिनरी सिस्टर भी उन्होंने क्रिएट की कि अगर शेक्सपियर ना होकर उनकी बहन होती, उसका ट्रीटमेंट किस तरीके से करती सोसाइटी, और नाम उन्हें दिया जूडिथ, जो कि कोइंसिडेंटली शेक्सपियर की डॉटर का भी नाम था इन फ्यूचर। शेक्सपियर की एक्चुअल में जूडिथ नाम की कोई सिस्टर नहीं थी। फिक्शनल कैरेक्टर क्रिएट किया और सोसाइटल नॉर्म्स के आगे किस तरीके से जूडिथ नाम के कैरेक्टर को सरेंडर करना पड़ता। वो भी क्रिएटिव होती शेक्सपियर की तरह, लेकिन वो शेक्सपियर के जितनी पॉपुलर नहीं हो पाती क्योंकि उनके कैरेक्टर को उभरने ही नहीं दिया जाता। तो she continues to influence, Virginia Woolf ji continues to influence discussions on gender, creativity and social barriers. और फीमेल्स को एक प्रोवोक करती हैं कि थिंक, क्रिएट एंड एक्सप्रेस, अपने आप को एक्सप्रेस करना सीखो, नहीं तो मॉडर्न एरा में भी पीछे रह जाओगी जूडिथ शेक्सपियर की तरह।
Room of one's own का भी आपको प्लस इलेवन मिनट्स का video मिल जाएगा, ज़रूर देखिए इसको, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। श्रुति थियरी अब हम करने वाले हैं, इंडियन एस्थेटिक्स की थियरी है और कहती है कि एक ट्रेडिशनल अप्रोच है to understand the texts like Natyashastra and theories like Rasa. Shruti क्या है? एक इमोशनल रिस्पॉन्स है to the beauty of art. Shruti means that which is heard, जो हमने सुना वो हमारी श्रुति है, यानी कि किसी भी तरीके की डिवाइन और सेक्रेड नॉलेज जो कि हम अ, अगर इंडियन एस्थेटिक्स की बात की जाए तो वैदिक ट्रेडिशन के थ्रू अंडरस्टैंड करते हैं। डिवाइन ओरिजिन है जिन भी चीज़ों का, सारे वेदास, महाभारत, रामायण, सामवेद, अथर्ववेद, यजुर्वेद एंड ऋग्वेद। तो in context of aesthetics Shruti emphasize करती है कि sound, rhythm, spiritual resonance, art, art के यू नो जो भी फीचर्स होते हैं, पॉजिटिव फीचर्स, म्यूजिक, पोइट्री, वो कहीं ना कहीं हमारे दिमाग में वाइब्रेशन करते हैं, हमारे दिमाग को डीपली इमोशनली स्पिरिचुअली कनेक्ट करते हैं। तो Shruti links the physical with the metaphysical. जब भी आप, आप मेरी ये बात सुन रहे हैं, ऑल्दो मैं इसको डिवाइन की कैटेगरी में रख नहीं पाऊंगी, I am not a person of that status, लेकिन अ, जिस तरीके से आप रामायण या महाभारत या अपने किसी भी रिस्पेक्टिव रिलीजियस टेक्स्ट को अंडरस्टैंड करते हैं, that will be called Shruti. कहीं ना कहीं आपके दिमाग में एक आर्टिस्टिक एक्सप्रेशन की अंडरस्टैंडिंग जब जाती है, that is Shruti. Plato, Aristotle की बात करेंगे अब हम यहाँ पर। To be instructive drama can not be spectacular. तो ड्रामा के सभी एलिमेंट्स जो हमें प्लेटो Aristotle जी ने बताया उनको ध्यान में रखते हुए और इनकी थियरीज को ध्यान में रखते हुए हमें इस आंसर को करना है। दोनों के क्या-क्या व्यू पॉइंट्स रहे थे ड्रामास को लेकर। प्लेटो ने बिलीव किया कि art is a reflection of nature and twice removed from reality, और उन्होंने कहा कि, अ, आर्ट जो है ना दैट इज समथिंग जो कि ओवरली अपील करती है towards the feelings like pity and fear. Pity and fear and, uh, you know overly created forms of dramas irrational लगती थी प्लेटो को। Drama should uh, promote virtue and knowledge, not rely on spectacle. Plato ji का मानना था कि ड्रामा को कोशिश करनी चाहिए कि it should be full of morality, some principle, some virtue should be understood by the audience, और उसके लिए बहुत ज़्यादा पॉम्प एंड शो की ज़रूरत नहीं है। Aristotle जी ने कहा कि ट्रेजेडी एक तरीके से थेरेपी की तरह काम करती है when we see it from the point of view of catharsis. He acknowledged the importance of spectacle but prioritized plot. तो Aristotle जी ने प्लॉट को इंपॉर्टेंस दी और प्लेटो जी ने इंपॉर्टेंस दी मोरालिटी, वर्च्यू, नॉलेज को।
मॉरल हो सकता है कोई प्ले और स्पेक्टेकल किसी प्ले को अकॉर्डिंग टू Aristotle एनहांस कर सकते हैं, लेकिन ओवरशैडो नहीं कर सकते नैरेटिव को। सबसे इंपॉर्टेंट नैरेशन ही है, यानी कि प्लॉट ही है। तो की आइडिया, ड्रामा को फोकस करना चाहिए रीजन और वर्च्यू पर according to Plato, emotional access में नहीं होने चाहिए। और Aristotle जी ने कहा कि स्पेक्टेटल काफ़ी बाद में आता है, सबसे पहले प्लॉट, प्लॉट की दी हुई मोरालिटी और इंटेलेक्ट दर्शकों के सामने आता है। थर्ड Question कॉलरिज और वर्ड्सवर्थ के व्यू पॉइंट पर है। पोइटिक डिक्शन की बात की गई है। वर्ड्सवर्थ जी ने कहा कि पोइटिक डिक्शन बहुत सिंपल होना चाहिए जिससे कि आराम से कॉमन मैन को समझ आ, आ सके। Real language of man, normal people, simplicity, clarity, natural speech, बहुत ज़्यादा एम्बेलिश्ड नहीं होनी चाहिए कोई भी poetry. Poetry should have the genuine expression of human emotions and experience. और गोल क्या है किसी भी पोएट या पोइट्री का कि पोइट्री शुड बी रिलेटेबल। आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट ना करना पड़े पोइट्री को समझने में, तो पोइट्री का गोल सक्सेसफुल। एस टी कॉलरिज ने सिंप्लिसिटी का गोल थोड़ा सा क्रिटिसाइज किया। He argued that poetry should elevate and transform ordinary experience through imagination. तो आपको याद होगा इमेजिनेशन और फैंसी की थियरी प्रोवाइड की थी एस टी कॉलरिज ने। उनका मानना था कि पोएट्स को पूरा राइट है लैंग्वेज को रिफाइन करने का, अगर अपने आप को थोड़ा एलिवेट करेंगे नहीं तो पोएट और एक उस पर्सन में क्या डिफरेंस रह जाएगा जो पोएट्री पढ़ रहे हैं। तो डीपर एब्स्ट्रैक्ट आइडियाज़ को अगर कॉन्वे करवाना है तो थोड़ी एम्बेलिश्ड लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ेगी। Poet must be distinct from everyday language और यूनिवर्सल ट्रूथ ही कॉन्वे करेंगे, लेकिन लैंग्वेज को एलिवेट करना ज़रूरी है। तो वर्ड्सवर्थ जी का मानना ऑर्डिनरी स्पीच और कॉलरिज जी का मानना कि पोएट्री में स्पीच एलिवेट होनी चाहिए। कितना सिंपल कंसेप्ट है, आराम से आप लिख पाएंगे। नेक्स्ट एलियट जी का कंसेप्ट, एक Question कम से कम एलियट जी का आता ही है most of the time. It can be this one, it can be dissociation of sensibility, it can be objective correlative. बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में यही तीनों टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं और मैंने Individual Talent का आपको लिंक भी प्रोवाइड किया, Tradition and Individual Talent का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ट्रेडिशन क्या होता है? ट्रेडिशन एक डायनामिक फोर्स होती है जो सदियों से कोई रीति रिवाज चला आ रहा है। एलियट जी का मानना था कि पोएट को एंगेज होना चाहिए ट्रेडिशन को रीशेप करने में, ना कि ट्रेडिशन को कॉपी करने में। पोएट को ऐसा शो करना चाहिए सोसाइटी को कि उनका वर्क एंटायरली न्यू भी नहीं है, कम्प्लीटली एक रेवोल्यूशन नहीं आ गया है, थोड़ा सा उन्होंने ट्रेडिशन को मेंटेन किया हुआ है और थोड़ा सा अपने टैलेंट को। तो ट्रेडिशन प्लस टैलेंट का कॉम्बिनेशन होना चाहिए एक पोएट। पोएट को रिस्पेक्ट करनी चाहिए पास्ट की भी और अपनी यूनिक वॉइस को, अपने टैलेंट को ऐड कर देना चाहिए।
आइडिया जो उन्होंने प्रोवाइड किया इसमें that was theory of impersonality, कि पोएट को बहुत ज़्यादा अपने विचारों को व्यक्त नहीं करना चाहिए, आ, कुछ भी लिखते हुए यूनिवर्सल एक्सप्रेशन होने चाहिए जिससे सब लोग रिलेट कर पाएँ। मेरे खुद के कोई दुख और परेशानियाँ चल रही हैं और मैं उसी पर पोइट्री लिखती रहूँगी तो maybe one popularity I can get, but it will fade away slowly and steadily unless and until I, I start writing in universal direction. तो कंटेक्स्ट क्या है? Poetry should arise from deep understanding of history and tradition. Poet को पता होना चाहिए क्या चलता आ रहा है सोसाइटी में, उसी ट्रेडिशन को कैरी ऑन करना चाहिए और उसके साथ साथ थोड़ी सी इनोवेशन मॉडर्निज्म के हिसाब से। video अवेलेबल है, बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया जाता है ये टॉपिक, इंक्लूडिंग दिल्ली यूनिवर्सिटी। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए मैंने ये lecture क्रिएट किया था और आपके भी उतना ही काम आएगा। लिंक गिवन है डिस्क्रिप्शन में। नेक्स्ट Question थोड़ा सा जनरल Question है। Literature inevitably brings to surface the oppressive nature of structures like religion, family and the state. तो लिटरेचर में मेजरली हम लोग उन्हीं चीज़ों की बात करते हैं जिनको ऑप्रेस किया गया है कहीं ना कहीं by religion, by family, by state. तो आपको कुछ कुछ ऐसे एग्जाम्पल्स बस याद रखने हैं, रिकॉल करने हैं जहाँ पर आपको लगे कि रिलीजन की बात हो रही है बहुत ज़्यादा, फैमिली स्ट्रक्चर के थ्रू किसी को ऑप्रेस किया जा रहा है या पॉलिटिकली किसी को ऑप्रेस किया जा रहा है। तो मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल लिए हैं स्कारलेट लेटर और डॉल्स हाउस, जिसमें एक फीमेल को even for doing good deed for the family oppress कर दिया जाता है। 1984 में कैसे एक टोटलिटेरियन गवर्नमेंट है, स्कारलेट लेटर में किस तरीके से in the name of Puritanism one female Hester Prynne is exploited. तो लिटरेचर की आइडियोलॉजीज क्या रहती हैं हमेशा कि सोशल, पॉलिटिकल और कल्चरल फोर्सेस को लिटरेचर शेप अप करता है, पावर स्ट्रक्चर्स को दिखाता है हमेशा, Marxism, फेमिनिज्म, कॉलोनियलिज्म, एग्जिस्टेंशियलिज्म। तो पर्पस क्या होता है लिटरेचर का? हमेशा पावर डायनामिक्स को और एक्सप्लॉयटेशन को क्रिटिसाइज करना और एक चेंज लाने की कोशिश करना फॉर सोसाइटल रिफॉर्म्स। तो अगर आप इन टेक्स्ट्स को जानते हैं तो इन्हीं के एग्जाम्पल लिखिए, नहीं तो आप कोई भी और एग्जाम्पल जो आपको लगता है यहाँ सूट करते हैं और आप अच्छे से लिख सकते हैं उनको लिखिए। कमला दास जी का एन इंट्रोडक्शन ज़रूर पढ़िए। मैं एन इंट्रोडक्शन का भी video आपको, video लिंक आपको प्रोवाइड कर दूंगी जिससे आप उस पोइट्री को एनालाइज कर पाएँ फ्रॉम फेमिनिस्ट लेंस। फेमिनिज्म का मतलब क्या होता है कि you know fighting for the equal rights, equality and to challenge gender based discrimination, societal role को रीडिफाइन करने की कोशिश की जाती है कि थिंकर्स अगर हैं स्पेसिफिकली आपके ही कोर्स में मैरी वोल्स्टनक्राफ्ट जिन्होंने एजुकेशन के फील्ड में चैलेंज किया पूरी सोसाइटी को, वर्जीनिया वॉल्फ जिन्होंने इकोनॉमिक इंडिपेंडेंस की बात की, सिमोन डी बोवर जिन्होंने बात की कि हमें बैक टू बेसिक्स जाने की ज़रूरत है और जेंडर जो है that is a social construct कि फीमेल शुड डू दिस और मेल शुड डू दैट, वो सोशल कंस्ट्रक्ट है, भगवान ने कोई ठप्पा लगाकर नहीं भेजा था किसी को। एलेन शोवाल्टर ने गाइनो क्रिटिसिज्म यानी कि फीमेल्स एज अ राइटर की बात की है। अलग-अलग तीन फेजेस दिखाए हैं फीमेल राइटिंग के, वो Question भी आपका आने वाला है। कमला दास जी के एन इंट्रोडक्शन में इन सभी चीज़ों की कंबाइंड बात की गई है। अगर कभी आपने एन इंट्रोडक्शन पोइट्री पढ़ी हो तो किस तरीके से उन्हें भी रोका गया था फ्रॉम राइटिंग, मैरिज में भी उनका ऑपरेशन हुआ था, किस तरीके से उन्होंने पेट्रियार्कल स्ट्रक्चर को कम्प्लीटली रिजेक्ट कर दिया। She wanted to speak and she spoke, societal expectations को फॉलो करने से मना कर दिया गया। तो कमला दास जी की पोइट्री कम्प्लीटली पेट्रियार्कल नॉर्म्स को डिनाई करती है और फीमेल्स के राइट्स को एडवोकेट करती है। पोइट्री पढ़िए पहले, तभी आंसर कर पाएंगे। तो पोइट्री का लिंक एंड इंट्रोडक्शन का लिंक मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, तभी आप समझ पाएंगे इस Question को बहुत अच्छे से। एन इंट्रोडक्शन मैंने आपको डिटेल में समझाई है आप ही के सब्जेक्ट MEG 07 IGNOU के लिए और बहुत सी और यूनिवर्सिटीज़ में भी है। तो line by line detail explanation is there. अब हम एलेन शोवाल्टर जी की डिटेल में भी बात करेंगे। मैं आपको सजेस्ट करूंगी कि अपनी चारों फेमिनिस्ट्स को पढ़िए, Elaine Showalter, Virginia Woolf, Simone de Beauvoir and Mary Wollstonecraft. कहीं से भी आपको Question आ सकता है एंड मोस्ट प्रोबेबल इस बार एलेन शोवाल्टर का Question आया तो हो सकता है कि नेक्स्ट टाइम किसी और राइटर का आए। एलेन शोवाल्टर जी का भी आ सकता है, रिपीटेशन भी होती मैंने देखी है पास्ट में, लेकिन किसी और का आने के ज़्यादा चांसेस हैं, 40-60 यू कैन से। तो एलेन शोवाल्टर जी को तो कवर करिए ही, इनको मिस मत करिए। मैं आपको एक काम करती हूँ, डिस्क्रिप्शन में मैं आपको बाकी तीनों फीमेल राइटर्स के video लिंक्स भी प्रोवाइड कर देती हूँ, जिससे कि आप वो सब भी समझ पाएँ। नोट्स में जो आपने नोट्स ऑप्ट किए हैं मेरे, उसमें तो मैंने सभी फीमेल्स का मेंशन किया है, लेकिन अगर आपने PDF नोट्स के लिए ऑप्ट नहीं किया है तो एटलीस्ट वीडियोस देख लीजिए। गाइनो क्रिटिसिज्म की बात की एलेन शोवाल्टर जी ने और बताया है कि किस तरीके से female written literature slowly and steadily develop हुआ। शुरुआत में एक फेमिनाइन फेज था जिसमें कि फीमेल्स जो हैं इमिटेट किया करती थी मेल ट्रेडिशंस को और इवन मेल नेम से लिखा करती थी, जैसे कि Mary Ann Evans being a female George Eliot नाम के मेल नाम से लिखा करती थी। तो उन्हें शायद सोसाइटी ने ऐसा बना दिया था कि फीमेल लिखेगी तो उसको मॉक किया जाएगा, इस वजह से मेल ट्रेडिशंस को कॉपी किया करते थे। फेमिनिस्ट फ़ेज़ था जिसमें फीमेल्स ने चैलेंज किया पेट्रियार्की को और काफ़ी you know जिसको हम हिंदी में कहें रोना धोना, कि हमेशा वो ट्रबल्स बताना जो उन्होंने फेस की। It was okay actually I am not saying it in a negative way उन ट्रबल्स को बताया जो उन्होंने फेस की ऑल्दो अपने नाम से लिखना शुरू कर दिया। Right right? इसके बाद आया फीमेल फ़ेज़ जब फीमेल्स ने अपनी आइडेंटिटी पहचानी कि जैसा हम लिखना चाहते हैं, जो हम लिखना चाहते हैं, वो हम लिखेंगे और अलग से एक फीमेल लिटरेरी ट्रेडिशन की शुरुआत की। तो gyno criticism male dominated literature से लेकर आज तक क्या क्या चेंजेस आए हैं, उनको स्टडी करता है। तो एक प्लेलिस्ट मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ, छोटी सी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जहाँ पर आपको gynocriticism Room of One's Own the Second Sex by Simone de Beauvoir and Mary Wollstonecraft का विंडिकेशन ये सभी मिल जाएगा और इन सब की आप अच्छे से प्रिपरेशन करेंगे तो एक टॉपिक इनमें से आने के बहुत चांसेस हैं। अब करते हैं मेरा favourite topic Orientalism given by Edward Said. Post colonial theories ही मेरी बहुत फेवरेट हैं। Gayatri Chakravorty Spivak and Homi Bhabha, Edward Said, इन तीनों को ट्रिनिटी ऑफ़ पोस्ट कॉलोनियलिज्म माना जाता है। तीनों को ही अच्छे से स्टडी करिए अपने एग्ज़ाम के लिए। तो एडवर्ड सईद जी ने बुक लिखी थी ओरिएंटलिज्म 1978 में, जिसमें बताया कि एशियन लोगों को किस तरीके से, इवन अफ्रीकन्स को किस तरीके से प्रिमिटिव, इंफीरियर, नॉन सिविलाइज्ड माना जाता है because of the colonial domination. तो अंग्रेज़ तो चले गए यहाँ से, लेकिन हमारे लिए एक व्यू पॉइंट पूरी दुनिया में क्रिएट कर दिया कि एशिया के लोग तो बिल्कुल प्रिमिटिव हैं, कोई सेंस नहीं है, बिल्कुल अनहाइजेनिक हैं, नॉन सिविलाइज्ड हैं, नॉन एजुकेटेड हैं। तो ओरिएंटलिज्म का मतलब है बेसिकली कि हमारे बारे में व्यू पॉइंट्स को शेप करना और उसके थ्रू कल्चर को डिवाइड कर देना। वर्क्स भी हैं कुछ ऐसे जो इतने पॉपुलर हैं कि एशियन अफ्रीकन कल्चर को बिल्कुल केओटिक वे में दिखाते हैं, हार्ट ऑफ डार्कनेस के। तो ओरिएंटलिज्म बेसिकली क्या करता है, क्रिटिक करता है कॉलोनियल रिप्रेजेंटेशन को और ईस्टर्न वॉइसेस को भी रिकवर करना चाहता है। यूज़ किया जा रहा है इस थियरी को लिटरेचर में और चैलेंज किया जा रहा है कि कॉलोनियल डिस्कोर्स ने ऐसे कैसे हमारे बारे में ये सब कुछ स्प्रेड कर दिया। Maybe we were primitive once upon a time, that too not as much as you propagated. तो रेलेवेंट है आज भी ये अंडरस्टैंडिंग कि वेस्टर्न कल्चर के क्या व्यू पॉइंट्स रहे हैं, क्या परसिस्ट होता है मीडिया में और ग्लोबल रिलेशंस में।
डिटेल में मैंने आपको इस video में बताया है एडवर्ड सईद जी की पोस्ट कॉलोनियलिस्ट थियरी है। इसके अलावा मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप होमी Bhabha और Gayatri Spivak जी को भी कवर करिए। उनका सबॉल्टर्न बहुत ही प्यारा सा कंसेप्ट है और, और Bhabha जी के mimicry concept and many other related concepts about post colonialism, वो सब कुछ भी आप ज़रूर कवर करिए, डिटेल में कवर करिए। मैं आपको लिंक में can the subaltern speak, Gayatri Spivak ji का एंड होमी Bhabha जी के सभी पोस्ट कॉलोनियलिस्ट कंसेप्ट्स, इनके वीडियोस भी प्रोवाइड करूंगी। ये भी आप देखिए डिटेल में, बहुत हेल्प मिलेगी अपने आने वाले एग्जाम में। Orientalism तो मैंने दिया ही है। तो ये सभी हैं वो वीडियोस जिनके थ्रू आप लास्ट मिनट प्रिपरेशन करिए। Aristotle, Marxism, Room of One's Own, Tradition and Individual Talent, Poetry An Introduction, feminist, सभी फेमिनिस्ट थियरीज और सभी पोस्ट कॉलोनियल थियरीज। तो एक क्विक रिविजन आपकी हो जाएगी इन टॉपिक्स के भी थ्रू। और अगर आपने PDF पैकेज ऑप्ट किया है तो that will be the icing on the cake. अभी भी मेरे पास दिसंबर एग्जाम के लिए लाइव बैचेस की क्वेरी आ रही है, अभी कैसे प्रिपेयर हो सकता है? मंडे से तो आपके एग्जाम्स शुरू है ना। आप LIVE CLASSES ज्वाइन करना चाहते हैं मेरे पास, मैं जानती हूँ, लेकिन आप जून बैच के लिए कर सकते हैं, दिसंबर 2025 बैच के लिए कर सकते हैं, बट नॉट फॉर दिसंबर 2024। देखिए ना कितना क्लोज आ रहा है ये टाइम, तो अभी तो LIVE CLASSES नहीं हो पाएंगी। तो बेटर है कि आप लोग PDF से और मेरी प्लेलिस्ट्स के थ्रू प्रिपेयर करिए किसी भी टॉपिक को और, अ, अपनी प्रिपरेशन को इंटैक्ट रखिए, थरो रखने की कोशिश करिए। अपने टाइम के हिसाब से आप PDF के थ्रू कभी भी प्रिपरेशन कर सकते हैं ना। I know कि LIVE CLASSES बहुत इफेक्टिव होती हैं, आप लोग अपने क्लासमेट्स के साथ कोई डिस्कशन कर सकते हैं, आप लोग फैकल्टी के साथ कोई भी डिस्कशन कर सकते हैं, आपको कोई टॉपिक समझ नहीं आ रहा है आप उसी वक्त पूछ सकते हैं। There is nothing better than live session, लेकिन अभी आपको लाइव सेशन नहीं मिल पाएगा। I have been telling all the faculties and people are telling over and again कि अभी लाइव बैचेस के लिए प्लीज़ कॉन्टैक्ट मत करिए, फिर भी बहुत सारी क्वेरीज आ रही हैं। तो लाइव बैचेस मैं अभी कंडक्ट नहीं कर पाऊँगी अंडर एनी सर्कमस्टांस, राइट। तो आप लोग प्लीज़, अ, मेरे रिसोर्सेज को, PDF को यूटिलाइज करिए, उसी से आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी। मैं क्यों एंकरेज कर रही हूँ PDF के लिए, क्योंकि PDF के थ्रू आप you know रात के 2 बजे 3 बजे जब भी जाग रहे हैं तब भी प्रिपरेशन कर सकते हैं, लेकिन LIVE LECTURES के लिए एक रिस्ट्रिक्शन होता है। ठीक है, LIVE LECTURES का बेनिफिट तभी है जब आप लाइव ही लें, उसको रिकॉर्डेड नहीं।
Recorded will not work as live will work और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स ने प्रूव किया है पास्ट में, तो लाइव lectures के लिए ही जाइए हमेशा, अगर क्लासेस कर रहे हैं, रिकॉर्डेड के लिए नहीं। और PDF के थ्रू और आ, कुछ प्लेलिस्ट्स के थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन को करना चाहते हैं, थोड़ा बहुत अपने आप को अपडेट करना चाहते हैं आने वाले एग्जाम के लिए, that can be done and keep doing that and a good luck for your exams. मुझे कमेंट्स में बताइए आपको video कैसा लगा।